Hello students, this is Neeraj Gupta. इस वीडियो में हम father to son, father to son जो आपकी Poem है उसके टेक्स्ट क्वेश्चंस करेंगे। पिछली वीडियो में मैंने आपको इसकी समरी अच्छे से समझा दी थी और उसको देखने के बाद ही प्लीज़ आप इन क्वेश्चंस को देखें, तभी आप इजीली समझ पाएंगे, है ना। तो Father to Son की जो फर्स्ट वीडियो है वो हमारी वेबसाइट पर भी अवेलेबल है, यूट्यूब पर भी अवेलेबल है, तो उसको आप एक बार पहले देख लें और फिर ये दूसरी वीडियो देखें, राइट। चलिए शुरू करते हैं। टेक्स्ट क्वेश्चंस। पहला क्वेश्चन ले रहे हैं, does the poem talk of an exclusively personal experience और is it fairly universal? दोबारा देखिए question, does the poem talk of an exclusively personal experience और is it Fairlie universal? जैसा मैंने कहा, अगर आपने पहले, आ, पहली वीडियो देख ली है, मीन्स या स्कूल में आपने पढ़ा होगा, and if you are clear about the concept कि इस Poem में क्या बताया हुआ है, तो इसमें Father और Son में सेपरेशन है, दोनों का जीने का सोचने का तरीका अलग है। लास्ट में ऐसा बताया कि दोनों कोशिश तो कर रहे हैं कि किसी तरह से जुड़ जाएं, लेकिन कोई खास सीरियस एफर्ट कोई नहीं कर रहा। Both are, both of them are extending their empty hands. Empty hands मतलब कोई कुछ, अ, अपनी आदतें बदलने या छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, तो इसलिए बेसिकली दोनों अलग हैं। तो yes, the answer is, uh, does the poem talk of an exclusively personal experience? The answer is yes, it is a personal experience of the poet. Second question, is it fairly universal? Yes, यानी दोनों ही बातें ट्रू हैं। पोएट अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा है, बिल्कुल करेक्ट, लेकिन ऐसा नहीं है कि जो उसके साथ हो रहा है वो एक लाख लोगों में से एक के साथ होता है, जबकि ये काफ़ी कॉमन है। बहुत घरों में ऐसा होता है कि Father और Son की नहीं बनती। Generation gap is a very important concept. In India it is less. यहाँ पर आज भी बच्चे अपने पिताजी की, अ, लाइक रिस्पेक्ट करते हैं, और हमारे यहाँ पर इंडिया में वी आर लकी, मैं बोलूँगा कि हमारे यहाँ आज भी फैमिली ट्रेडिशंस हैं, लोग एल्डर्स की रिस्पेक्ट करते हैं, पाँव छूते हैं और सब चीज़ें हैं। बाहर तो काफ़ी इंडिविजुअलिज्म है, ऐसा मैंने सुना और महसूस किया है, जैसा कि किसी और से ही, मैं कभी बहुत बाहर घूमा तो नहीं हूँ, लेकिन मैंने ऐसे ही सुना है कि इंडिपेंडेंट लाइफ ज़्यादा है और उसकी वजह से वहाँ पर इतने फैमिली बॉन्ड्स उतने स्ट्रांग नहीं है जितने इंडिया में है। तो इसी का आंसर मैंने उसी हिसाब से लिखा है, though the poem describes a personal experience, यानी the poem describes a personal experience, इसमें कोई डाउट नहीं है, है ना। क्या डाउट नहीं है? That the poem describes a personal experience, इसमें कोई डाउट नहीं है कि ये पर्सनल एक्सपीरियंस है पोएट का, एलिजाबेथ जेनिंग्स का, वो अपने बेटे के साथ जो उसका रिलेशनशिप ठीक नहीं है उसकी बात कर रहा है। बट मैंने वहीं आगे लिखा है, this feeling of emotional estrangement is fairly universal.
लेकिन ये जो अलग अलग वाली होने वाली बात है ना कि हाँ दोनों अलग अलग हो गए और वो इस तरह से है, ये मैंने लिखा है कि it's fairly universal, fairly universal, universal तो नहीं है बट जैसा कि क्वेश्चन में है फेयरली यूनिवर्सल। फेयरली यूनिवर्सल का मतलब बड़ा कॉमन है, पूरी दुनिया में होता है, हाँ होता है, सभी घरों में होता है, ऑलमोस्ट घरों में होता है, ऑलमोस्ट में ना भी होता हो तो बहुत सारे घरों में होता है, मेनी हाउसेस। यही बात मैंने लिखी है, what happens between the poet and his son, जो पोएट और उसके बेटे के बीच में हुआ, happens to lot of fathers and sons. वो बहुत, अ, मतलब जो है पिता और बेटों के बीच में इस तरह के रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम है ये बहुत घरों में आ जाती है। It is very very common. तो ऐसा है, it is a very common kind of a thing. So अगर ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाए तो सिंपल आप टू द पॉइंट जवाब दे सकते हैं। The poem describes a personal experience, definitely yes, but it is also universal, it is also very common. Let's take up the second question. How is the father helplessness brought out in the poem? Poem में पिताजी की एक हेल्पलेसनेस होता है ना, जैसे, अ, मेरी कोई मदद नहीं कर सकता, या, अ, मतलब ऐसा महसूस करना कि, अ, मैं कहीं फंस गया हूँ और उससे निकल नहीं पा रहा हूँ और कोई मुझे निकाल नहीं रहा या मुझे कोई रास्ता नहीं सूझ रहा कि मैं निकल पाऊँ। सो, ऐसी कौन सी बातें हैं जो पोएम ने बताई जिससे फादर की हेल्पलेसनेस दिखती है? ये है क्वेश्चन। बहुत सारी बातें जो हैं हमने समरी के अंदर पढ़ी हैं, अगर आप उनको रिकॉल करेंगे तो आप इसका आंसर खुद लिख सकते हैं। बहुत सारी बातें, एक दो बातें नहीं, जैसे उनमें से कुछ पॉइंट्स कवर किए गए हैं। He confesses, the father confesses, he knows very little of him. आपको याद होगा ये सेंटेंस आया था शुरू में कि वो बचपन में तो ऑब्वियसली साथ ही रहते थे। So they have been living together for so many years. फिर भी पिताजी बोलता है मुझे तो ऐसा लगता है मैं अपने बेटे को जानता ही नहीं। वो इसलिए नहीं जानते क्योंकि आज जो बेटे का रुख है बात करने का, खाना खाने का, सोने का, <clears throat> इधर उधर आने जाने का, बचपन में वो बेटा ऐसा नहीं था। इसलिए वो ये महसूस कर रहे हैं कि मैं अपने बेटे को जानता ही नहीं, ये बेटा तो कुछ और ही है। होता ना, बचपन में तो ये बड़ा सीधा था, कम बोलता था, अब इतना जो भी वॉट एवर द चेंजेस। तो यहाँ पर फादर यही महसूस कर रहे हैं, he is confessing that he knows very little of him, है ना। दे आर लाइक स्ट्रेंजर्स। अब नेचुरली अगर पिता अपने बच्चे के बारे में ये स्टेटमेंट दे कि दे आर लाइक स्ट्रेंजर्स, अजनबी हैं, एक दूसरे को नहीं जानते, ऐसा हो गया है, तो क्या है ये? ये हेल्पलेसनेस ही तो है।
दुनिया का कोई भी फादर ऐसा नहीं चाहेगा कि उसके बेटे के साथ उसका ऐसा रिलेशनशिप हो कि that like silence surrounds him. यहाँ मैंने नहीं कवर किया लेकिन आपने Poem में पढ़ा होगा कि जब वो दोनों साथ होते भी हैं तो साइलेंस सराउंड्स हिम, यानी ऐसा मुझे लगता है, ये मेरी अपनी कैलकुलेशन है कि वो घर तो आता होगा बट माँ से ज़्यादा मिलता होगा, पिताजी के साथ रिलेशनशिप अच्छा नहीं है, तो इसलिए जब वो होते भी होंगे तो वो थोड़ा सा, जब पिताजी हैं प्रेजेंस में तो ही इज़ लाइक क्वाइट, चुप है वो, है ना। सो, तीसरा, the father can not share what the son likes. अब मान लेते हैं बच्चे को लाउड म्यूजिक पसंद है या कुछ और चीज़ें पसंद है, है ना, जैसा था ना वो बेबी को बेस, क्या है वो बेबी को बेस पसंद है, कुछ ऐसे एक सॉन्ग आया था सुल्तान मूवी में, शायद आप में से किसी ने देखी। तो अलग अलग लोग होते हैं, उनके अलग अलग टेस्ट होते हैं। यंग जनरेशन के टेस्ट बड़े टिपिकल होते हैं। It is not so easy to understand unless the कि पिताजी उस पर बहुत सीरियस एफर्ट करें और वो ये भूल जाएं कि मैं पिता हूं और वो बच्चे का दोस्त बनने की कोशिश करें। अब you know इस वीडियो के माध्यम से मैं पिताजी को सलाह नहीं दे रहा हूँ, बट एज सच मैं ऐसा एक, ये मेरी अपनी पर्सनल ओपिनियन है कि अगर एक फादर अपने बेटे के साथ एक फ्रेंड बन जाए फिर तो बात बन सकती है, अदरवाइज तो थोड़ी मुश्किल है। अदरवाइज तो फिर यही होगा जो यहाँ पर सेंटेंस इशू किया फादर ने कि that he can not share what the son likes, और जो बेटे को पसंद है वो पिताजी को पसंद नहीं है, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं, अच्छा बच्चा तो फिर इमेच्योर है, तो यानी कि कहीं ना कहीं अगर पिताजी चाहते हैं कि उनके बेटे के साथ उनका रिलेशनशिप इंप्रूव हो तो फिर उनको ही थोड़ा सा you know आगे बढ़ के स्टेप लेके उसको चेंज करना होगा। हाँ, अगर कुछ स्टैंड्स ऐसे हैं कि बच्चा कोई गलत ही काम कर रहा है, मान लेते हैं उसने एक यंग एज में ही स्मोकिंग स्टार्ट कर दी है, ड्रिंकिंग स्टार्ट कर दी है, या अभी से ही वो रिलेशनशिप्स में है, तो शायद पिताजी को लगेगा कि नहीं भाई ये तो बात गलत है, नहीं। अब ऐसे में अगर पिताजी उसके फ्रेंड बने हुए हैं, उसकी जेन्युइन बातों में उसका साथ देते हैं, फिर वो अगर एक आध बात जो उसकी सही नहीं है उस पर बोलेंगे तो वो मान भी जाए शायद। अगर वो उसकी हर बात को ही गलत बोलेंगे तो फिर बेटा नहीं समझ पाएगा, उसको लगेगा ये तो हर बात ही गलत बोलते हैं, तो leave it. Anyways, I have to focus on the question. So father's helplessness के बारे में he confesses he knows very little of him, there are they are like strangers, father cannot share what the son likes and he is now ready to accept him with all his profligacy. देखिए, फिजूल खर्ची कोई अच्छी बात नहीं है, नहीं, he is ready to accept him with all his profligacy, ये उसकी एक हेल्पलेस है। अगर पिताजी ने बच्चे को फिजूल खर्च के लिए कभी टोका था तो उसमें कोई गलत नहीं है, लेकिन अब तो पिताजी की मजबूरी है, मजबूरी होती ना। अगर आपको कोई बोले कि भैया आप सौ रुपये दे दो मेरे को, तो अब नहीं दोगे ना, लेकिन वो गन रख दे तो मजबूरी है ना, फिर तो सौ के आप हज़ार भी दे देते हो, दो हज़ार भी दे दोगे, दस हज़ार भी दे दोगे, कुछ भी दे दोगे। दैट इज हेल्पलेसनेस ना, मतलब आपके हाथ में ही कुछ नहीं है। तो it appears कि वो जो बेटा है वो बहुत फिजूल खर्च होगा, और पिताजी ने उसको मना कर दिया होगा कि भैया मैं नहीं भर दूंगा तेरे पैसे, तो उसने कहा ठीक है मैं जा रहा हूँ, अपने आप कमा लूँगा, अपने आप खर्च लूँगा। तब तो हो सकता है उन्होंने तैश में कह दिया कर ले भाई।
लेकिन अब वो कर रहा है what ever he likes. और अभी पिताजी सोचते हैं कि इससे अच्छा तो यार वो अकेले रहने से तो वो बेटा वापस ही आ जाए एंड what ever जो भी वो खर्चा करेगा फालतू का, all his profligacy I will bear it. नहीं, he is ready to forgive him for all the sorrow. कई बार होता है ना, जैसे कोई किसी ने अगर हमें दुख दिया हो तो हम बोलते हैं तेरे को माफ़ नहीं करूँगा ज़िंदगी में। लेकिन यहाँ पर पिताजी बेटे के साथ एक न्यू लव डेवलप करना चाहते हैं, रिलेशनशिप डेवलप करना चाहते हैं, बिल्कुल वैसे जैसे वो छोटे बच्चा था वैसा। तो अभी वो मजबूरी में ही सही, लेकिन एटलीस्ट ये पॉजिटिव स्टेप लेने के लिए तैयार हैं, इज़ रेडी कि भैया मैं चल वो सारे गम भी भूल जाऊंगा जो तूने दिए हैं, वो सारी बिटरनेस, वो सारी कड़वाहटें जो तूने मुझे दी हैं, मैं उन सबको भूल जाऊंगा, तू वापस आ जा और एक पहले की तरह एक अच्छा हेल्दी जो है ना एक स्माइलिंग रिलेशनशिप जो है हमारे बीच में डेवलप हो। खैर, तो question was only about the helplessness. I think reasonable points मैंने आपको दे दिए, तो both the questions are very easy. Now if we talk about the question number 3, it is identify the phrases and lines that indicate distance between father and son. Uh, आप अपने रिस्पेक्टिव टीचर से चेक कर सकते हैं कि इस तरह के क्वेश्चंस वो पूछेंगे, क्योंकि कुछ डाउट होता है, क्योंकि कंसेप्चुअल क्वेश्चन ना हो के कुछ लाइनें याद करने जैसा है। बट स्टिल डिस्टेंस को जो इंडिकेट कर रहे हैं वो है I don't understand this child. वही बातें जो ऊपर थी वो मोर और लेस रिपीट होंगी। I don't understand this child या I know nothing of him, मैं इस बच्चे को नहीं समझता, मैं इसके दो दो बार रिपीट किए पिताजी ने। वी स्पीक लाइक स्ट्रेंजर्स, है ना, मैं अजनबियों की तरह बात करता हूँ। What he loves I can't share, ये सारा रिपीट हो रहा है, वही हेल्पलेसनेस वाले ही पॉइंट्स हैं। एंड साइलेंस सराउंड्स हिम, यही सब बातें। Actually the whole poem is about the separation, the distance between the father and the son. तो ले दे के वही पॉइंट्स घूम के, चाहे आप समरी पढ़ लो, चाहे कोई क्वेश्चन का आंसर देख लो, मोर और लेस पॉइंट्स घूम के वही चार पांच बातें, जो पोएम ज़्यादा लंबी भी नहीं होती, you know that एक पेज की पोएम है तो उसमें कितनी बातें पोएट ने बताई होंगी, घूम फिर के हमें वही एग्जाम में लिखनी है, अपनी मर्जी से तो हम कुछ नहीं लिख सकते ना। लास्ट क्वेश्चन ले रहे हैं, does the poem have a consistent rhyme scheme. देखिए राइम स्कीम है या नहीं ये तो बड़ा होता है, जैसे को तुकबंदी बोलते हैं ना, आना आना जाना जाना, कुछ इस तरह से है ना, जैसे कि रामायण में बड़ी राइम चलती है हर चीज़ में। तो यहाँ पर जितना मैंने भी महसूस किया, मैंने इस पर अलग-अलग जो है ऑथर्स, जैसे कुछ डिफरेंट एक्सपर्ट्स होते हैं जो आंसर्स लिखते हैं, क्वेश्चन आंसर्स, उनके पढ़े, तो एक दो ने तो एक्सप्लेन किया कि हाँ इसमें राइम है, एक ने बोला नहीं बिल्कुल नहीं है, ये तो कुछ अलग ही कहानी है। बट मेरी अपनी ओपिनियन ये है कि there is a rhyming scheme in the poem but it is not consistent. जैसे एक प्रॉपर राइम होती है, जैसे मैंने एग्जाम्पल है रामायण में है, एकदम सीक्वेंस में चलता है हर चीज़, वैसा इसमें नहीं है। But there is a rhyming scheme in the poem, बिल्कुल ऐसा नहीं है कि बिल्कुल हैफेजर्ड है, there is, but it is not consistent, ठीक है ना, it is not consistent, that is my answer, it is there. Rhyming की अगर हम बात करें तो Does the poem has a consistent rhyme scheme question अगर मैं इसको लेके चलूँ तो उसके हिसाब से मेरा आंसर यही है कि it is there but it is not consistent. Fine. तो thank you very much, this is Neeraj Gupta. I hope कि ये क्वेश्चन आंसर्स आपने अच्छे से समझ लिए और अब आप इनको याद करके लिख सकते हैं। ये असाइनमेंट हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। You can see the website ngpaeducation dot com. ठीक है, थैंक यू.